हेलो भाइयों, इस वीडियो के अंदर अपने यहाँ पर बात करेंगे जो कल के दिन यहाँ पर ECS T10 SPAIN का मैच नंबर तीन और चार होगा, जो खेला जाएगा पाक आई केयर और पाक बार्सिलोना के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी चीजें समझाऊंगा जिससे आप ग्रैंड लीग की अच्छे से अच्छी रिस्की टीम यहाँ पर बना पाओ। देखो सेफ टीम है तो आप यहाँ पर बना भी नहीं पाओगे क्योंकि काफी ज्यादा अल्ट्रा लेवल पे यहाँ पर एक्सपेरिमेंट चल रहे हैं। आप वीडियो में भी देखोगे कि कैसे यहाँ पर चीजें हो रही है। तो आपको कोशिश क्या करना है, सिर्फ आपको ग्रैंड लीग की जो हाईली रिस्की टीम है सिर्फ वो बनानी है, बाकी स्मॉल लीग नहीं खेलना ना सेफ आपको बहुत ज्यादा भी यहाँ पर ग्रैंड लीग की टीमें नहीं बनानी। मेरे हिसाब से एक या दो टीम के साथ आप खेल सकते हो, बाकी स्टेट्स आपको पूरे मिल जाएंगे। ये जो मुकाबला है स्टार्ट होगा साढ़े छह बजे शाम को और मैच यहाँ पर देखो सेम वेन्यू पर होने वाला है। सबसे पहले अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लो। यहाँ पर ज्वाइन होने से फायदा क्या होगा कि जो भी इनका बैटिंग ऑर्डर आएगा वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। उसी के साथ साथ जो भी न्यू प्लेयर्स ऐड करते हैं, वैसे ही क्या है हर बार स्क्वाड में नए नए प्लेयर लाते रहते हैं, तो वो ऐड होंगे तो उनके स्टेट्स आपको मिल जाएंगे। और उसी के साथ साथ आपको जो भी अगर मेरी ग्रैंड लीग्स की जो भी टीम रहेंगी वो सब यहीं पर मिलेंगी। ये चीज आप ध्यान में रखना। तो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना जरूरी है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो वहां पर जो पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। पिच रिपोर्ट की बात करूं तो जहां देखो यहां पर अब तक 24 मुकाबले हुए हैं, उसमें से 14 जीते बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, 10 में चेज हुआ है। मतलब थोड़ा सा एडवांटेज है जो टीम पहले बैटिंग कर रही है उसको, लेकिन उतना ज्यादा फर्क मेरे हिसाब से यहाँ पर नहीं पड़ने वाला है। अब यहाँ पर अपन देख लेते हैं यहाँ पर टीम का बैटिंग ऑर्डर। तो देखो पाक बार्सिलोना की जो टीम है लास्ट मैच के अंदर इनका क्या बैटिंग ऑर्डर था। लास्ट मैच में इनकी तरफ से ओपन किया था वसीम अब्बास, रहमानुल्लाह ने, नंबर तीन पर आए थे नईम शाह, फिर यहाँ पर मोजम रसूल, शहबाज अहमद, आदिल अरीफ, तनवीर इकबाल, कामरान रजा, आमिर हमजा, यहाँ से मुस्तनासर इकबाल और जाहिद महमूद। आपको एक चीज बता दूं कि जिस प्लेयर को नंबर आठ पे अभी खिला रहे हैं ना, ये वही प्लेयर है जो ज्यादातर मैच में इनके लिए ओपन करता है। तो आप समझ सकते हो किस लेवल के लोग एक्सपेरिमेंट करते हैं। और इसीलिए मैं आपसे बार बार बोलता हूं कि आपको क्यों यहाँ पर सिर्फ एक या दो ग्रैंड लीग की टीम बनाना चाहिए, बाकी कुछ भी यहाँ पर मत खेलो, क्योंकि अगर खेलते हो तो आपका लॉस होना कंफर्म है। अब देखो यहाँ से ओपन किसने किया लास्ट मैच में, वसीम अब्बास और रहमानुल्लाह ने। अब देखो यहाँ पर वसीम अब्बास ने ज्यादातर मैच में ओपन ही किया है, तो मेरे हिसाब से आप इसको तो टीम में जरूर रखना चाहोगे। लास्ट के छह मैच में पूरे बारह ओवर बंदे ने डाले हैं और टोटल छह विकेट्स हैं, बल्ले से भी बत्तीस, दस, छत्तीस, एक सौ एक नोट आउट, तिरसठ, उन्नीस है। तो कैप्टनसी का तो बहुत अच्छा चॉइस आपके लिए बन जाता है ग्रैंड लीग्स के अंदर भी। रहमानुल्लाह पहले मैच में बैटिंग नहीं आई, दूसरे में यहाँ पर उनहत्तर नोट आउट की बहुत अच्छी नॉक खेली थी। सोलह टी टेन में चार सौ तिरानवे रन, चौवालीस का एवरेज है, इंपॉर्टेंट पिक है।
नईम शाह, इस प्लेयर ने देखो आप पहले दो मैच में इस बंदे ने पांच विकेट निकाले थे, लेकिन अगले तीन मैच में आप देखो इसको सिंगल ओवर नहीं मिला और लास्ट मैच में फिर इसको दो ओवर मिले, वहां पर दो विकेट थे। तो ना तो आप इनको टीम में ले सकते हो ना आप इन लोगों को छोड़ सकते हो। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर तो रहेगा अगर बॉलिंग ये लोग करवाते हैं तो। मौजम रसूल है, ये भी बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों कर सकता है, लेकिन इसको भी आप देखो उतना यूज किया नहीं है टीम ने। लास्ट के छह मैच में यहाँ पर आठ ओवर डाल के मात्र दो विकेट इसको मिले हैं, तो उतना सेफ पिक मेरे हिसाब से नहीं है, छोड़ भी सकते हो आप इसको अभी के लिए। तो शहबाज अहमद की बात करूं तो देखो लास्ट के जो छह मैचेस हैं वहां पर चार मैच में इसको बॉलिंग मिली है, आठ ओवर डाले हैं, विकेट इसके नाम तीन है, बल्ले से यहाँ पर आठ, तीन, उन्नीस और एक है, तो ठीक ठाक सा रिकॉर्ड है। ग्रैंड लीग की कुछ टीमों में आप इनको रोटेट जरूर करना। आदिल अरीफ है, लास्ट के जो छह मैचेस है वहां पर पांच विकेट्स हैं, जब जब आदिल अरीफ को बॉलिंग मिली है तब तब इसने विकेट लेके दिया है। तो यहां से अगर इंपॉर्टेंट प्लेयर देखोगे ना, ये सारे ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको अगर मौका मिला ना प्रॉपर तरीके से तो ये अपना काम करके देंगे सबके सब प्लेयर। आप स्टेट्स से भी पता लगा सकते हो और वैसे आप वैसे भी अगर आप देखोगे तो किसी का भी स्टेट्स जो यहाँ पर है ना प्लेयर का वो कमजोर नहीं है। अब यहाँ पर इनके जो अगले प्लेयर्स हैं प्लेइंग इलेवन की उनकी बात करेंगे। तनवीर इकबाल, तनवीर इकबाल है, इसका अगर आप देखोगे, देखो पहले मैच में पांच नोट आउट किया, बॉलिंग नहीं मिली। अगले मैच में यहाँ पर एक विकेट, फिर उन्नीस जीरो विकेट दो ओवर डाल के, फिर बॉलिंग इनको नहीं करवाई गई, फिर दो विकेट और फिर इनको बॉलिंग नहीं करवाई गई। तो मतलब जब जब मौका मिल रहा है तब तब बंदा अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है। कामरान रजा मैं आपको बता चुका हूं, एक टॉप क्लास का ऑलराउंडर प्लेयर है, बस हो क्या रहा है कि लास्ट के दो मैच इसको खिलाया जा रहा है बस नाम के लिए, ना तो इसको बैटिंग दे रहे हैं ना बॉलिंग दे रहे हैं। उससे पहले के चार मैच में चार विकेट है, बल्ले से यहाँ पर जीरो, सोलह, सात नोट आउट और तेरह है, तो उससे पहले इसका कॉन्ट्रीब्यूशन अच्छा था, ट्राई भी कर सकते हो आप। आमिर हमजा जब भी इसको भी बैटिंग मिली है तब भी इसने भी अच्छा किया। आप देखो छह, अठारह, आठ, इकतीस not out, इक्यावन not out, no batting है। यहाँ से आएंगे मुस्तानसर इकबाल, इनके नाम अगर आप देखोगे तो लास्ट के दो मैच में इनको बैटिंग बॉलिंग नहीं मिली है। उससे पहले भी आप देखो अठारह जीरो विकेट, छब्बीस जीरो विकेट, दस और अठारह है। फिर यहाँ पर आएंगे जाहिद महमूद, जाहिद महमूद टोटल खेले चार मैच, उसमें से दो मैच में ना तो इनको बैटिंग मिली है ना बॉलिंग मिली है। उसके अलावा अगर आप दो मैच देखो तो यहाँ पर तैंतालीस एक विकेट और छह एक विकेट है। तो इनकी टीम ने मतलब बहुत ही ज्यादा हाई लेवल के एक्सपेरिमेंट किए हुए हैं। तो मैं तो यही बोलूंगा कि आप सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग की कुछ टीमें बनाना, बाकी यहाँ पर इन प्लेयर्स को आपको रोटेट करना है सब टीम में अलग अलग, मतलब ये नहीं कि एक जैसे प्लेयर सारी टीम में रख लिए, अलग अलग प्लेयर रखना, क्योंकि यहाँ पर जिसको मौका मिलेगा वही कंट्रीब्यूशन कर पाएगा। बाकी अभी देख लेते हैं इनके स्टार्टिंग डेथ ओवर्स और बेंच के प्लेयर्स। तो इनकी तरफ से लास्ट मैच जो हुआ था ना, वहां पर पावर प्ले में बॉलिंग करवाई थी आपके लिए ए अरीफ, एस अहमद और डब्ल्यू अब्बास ने। डेथ के अंदर आए थे यहाँ से एम रसूल, ए आतिफ और यहाँ से एस अहमद। ये इनके कुछ बेंच पे प्लेयर है और भी इनके बेंच पे प्लेयर है, उनके भी स्टेट्स आपको बता देता हूं ताकि अगर कोई भी खेले तो आपको दिक्कत ना हो। ये इनके कुछ और भी बेंच के प्लेयर्स हैं जिनके स्टेट्स आपके सामने। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं दूसरी टीम यानी कि पाक आई केयर की टीम की। इनकी टीम की अगर मैं बात करूं तो यहां से आपको ओपनिंग करते नजर आएंगे मोहम्मद ईशान और मोहम्मद मोहसिन। वन डाउन आपको दिख जाएंगे खलील अहमद, फिर उमेर मुगल, जैन अली, जफर रजा, तैमूर मुगल, मोहम्मद आतिफ, खुजैम खान, उमेर अहमद और अली अहमद। तो ये इनकी टीम का लास्ट मैच में बैटिंग ऑर्डर था जो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। अब यहाँ पर इन सभी प्लेयर्स के इसी बैटिंग ऑर्डर के साथ में यहाँ पर स्टैट्स भी देख लेते हैं। तो देखो मोहम्मद ईशान जो है ना बहुत अच्छा बैटर है, ज्यादातर मैच में ये ओपनिंग ही करता है, इंपॉर्टेंट है। दस पंचानवे पांच एक सौ तीन नोट आउट, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। मोहम्मद मोहसिन ये आपको बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी देगा। चार मैच में देख सकते हो आप पांच ओवर डाले, विकेट इसके नाम तीन है, बल्ले से तेरह चौदह तेरह सत्रह नोट आउट है। ट्राई कर सकते हो क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों से इसने कंट्रीब्यूशन किया हुआ है। नंबर तीन पर कौन आ रहा है, खलील अहमद। अब आप देखो तीन मैच खेला है बंदा, दो ओवर डाले, दो विकेट है, बल्ले से यहाँ पर छह और एक, उतना खास रिकॉर्ड नहीं है। उमेर मुगल यहाँ पर चार मैच खेला है, दो मैच में इसको दो दो ओवर मिले जिसमें इसके नाम एक विकेट है और बल्ले से यहाँ पर एक और दस है। तो इसको अगर आप ट्राई कर रहे हो तो सिर्फ मतलब इनकी टीम अगर पहले बॉलिंग करे ना तो ट्राई कर सकते हो। जैन अली दो मैच में एक ओवर डाला है, विकेट एक है। अगर आप देखोगे 2023 के अंदर आठ मैच में उन्नीस, पांच विकेट है। जफर रजा लास्ट के जो चार मैचेस हैं वहां पर दो विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट के अंदर आप इनको ट्राई कर सकते हो। यहां पर देखो अभी के लिए मैं किसको पिक करूंगा, मैं रखूंगा मोहम्मद ईशान, मोहम्मद मोहसिन को रखूंगा। इनके अलावा अगर इनकी टीम ने पहले बॉलिंग की तो मैं यहाँ पर उमेर मुगल और जफर रजा को भी टीम में रख सकता हूं क्योंकि बॉलिंग तो पक्का करवाएंगे। बाकी अब देख लेते हैं जो इनके अगले प्लेयर्स हैं प्लेइंग इलेवन के, उनके स्टैट्स। तो नंबर सात पर है तैमूर मुगल, जिनका रिकॉर्ड आप देखो बहुत ही ज्यादा गंदा रिकॉर्ड है। आप देखो दो एक एक नो बैटिंग, मतलब बहुत ही खराब परफॉर्मेंस। मोहम्मद आतिफ बिल्कुल टीम में होने चाहिए क्योंकि दो ओवर डालते हैं और बहुत अच्छी बॉलिंग कराते हैं। आप देखो लास्ट के जो तीन मैच खेले हैं, चार विकेट है, बल्ले से पच्चीस चार और रन की पारी है, बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं ये। खुजैम खान लास्ट मैच खेले, बैटिंग बॉलिंग नहीं मिली थी, इससे पहले टी ट्वेंटी में चार मैच में नौ रन जीरो विकेट है, दो ओवर डाल के। उजैर, यहाँ पर उजैर अहमद एक और नौ बैटिंग, बिल्कुल भी अच्छा रिकॉर्ड नहीं है। और यहाँ से अली अहमद ये भी बॉलिंग करवाएगा दो ओवर की अगर खेलता है तो। दो ओवर डाले भी थे लास्ट मैच में, विकेट लेस थे। 2023 में अठारह मैच में बारह विकेट है। तो बॉलिंग से अगर आपको किसी को ट्राई करना है ना यहाँ से, तो आप मोहम्मद आतिफ और अली अहमद को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। बाकी अब देख लेते हैं इनके स्टार्टिंग डेथ के ओवर्स और इनके बेंच के प्लेयर्स के स्टैट्स, जिससे आपको हेल्प हो जाएगी। ये इनके देख सकते हो आप कुछ बेंच पर प्लेयर्स हैं और इनकी तरफ से अगर मैं बात करूँ ना तो लास्ट मैच के अंदर पावर प्ले के अंदर बॉलिंग कराई थी मोहम्मद आतिफ और मोहम्मद मोहसिन ने, डेथ में आए थे मोहम्मद मोहसिन और जफर रजा। तो ये यहाँ पर एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट। अब देखो कुछ और भी बेंच के प्लेयर हैं, उनके स्टेट्स पहले आपको दिखा दूं। ये इनके कुछ और बेंच के प्लेयर्स हैं। अब यहाँ पर अपन देखो एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट। टेलीग्राम चैनल को अगर आपने जब तक ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि सारी की सारी जानकारी यहाँ पर ही मिलेगी आपको कि मैच में आपको कितनी ग्रैंड लीग की टीम बनानी है और मेरी जो टीम्स रहेंगी वो भी मैं यहाँ पर शेयर करूंगा और लास्ट मोमेंट अपडेट सारी की सारी यहीं पर आती है। तो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना जरूरी है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो आपको देखो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा कमेंट सेक्शन में भी सबसे पहले कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अभी यहाँ पर अपन देख लेते हैं डेमो टीम कि डेमो टीम में मैंने किस किस को रखा है। तो डेमो टीम की अगर मैं बात करूंगा ना तो यहाँ पर आप देखो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने रखा है मोहम्मद ईशान, आमिर हमजा, रहमानुल्लाह को मैंने रखा है। बैटिंग सेक्शन से मैंने रखा है नहीम शाह को। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करूंगा, यहाँ से मैंने रखा है मोहम्मद आतिफ, वसीम अब्बास, के रजा, मोहम्मद मोहसिन, यहाँ से टी इकबाल और ए आरिफ को, और एक और प्लेयर जो बॉलिंग सेक्शन है वो है एस अहमद। कैप्टन मेरे यहाँ पर वसीम अब्बास, वाइस कैप्टन मोहम्मद ईशान है। लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम जो भी रहेगी वो आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो जल्दी से जाकर ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।